एक धार्मिक आयोजन ने देश में करोना के खौफ को दोगना कर दिया है। दिल्ली के निजामुदीन दर्गा के पास थिद तबलीगी जमात की बिल्डिंग में आयोजन किया गया था। इस आयोजन में जो शामिल हुए वो धीरे धीरे अपने घर लोटे और अपने साथ साथ देश के कोने कोने में कोरोना के कदम पहुँच गए। पूरे निजामुदेन इलाके को लॉकडाउन कर दिया गया है। आस्मान में ड्रोन लहराने लगे। डिटीसी के बसों में भरकर मरकज में ठहरे लोगों को दिल्ली के अलगलग अस्पताल ले जाये जाने लगा। ड्रोन की साहता से यहां पर अब हर एक गतिविदी पर नज़र रखी जा रही है। जमात के एक एक शक्स की उपर उपर की तरफ भी जाएगा जहां पूरा चेक किया जा रहा है। जाहर तो खत्रा बहुत जादा है संक्रमन का और जिस तरह से जिस्तिती पैदा हुई उसको लेकर अब जो प्रशासने काफी अलटे है। और पुलिस भी पूरे मामले में कारवाई करने का मन बना रही है। लेकिन ये सब कवायत क्यों? कैसे दिल्ली के निजामोदेन इलाके पर कोरोना की एपी सेंटर होने का खत्रा बढ़ गया है? कैसे मरकज की इस बिल्डिंग के तार पूरे देश में कोरोना फैलने की वज़ा बन रहा है? सबसे पहले ये जानिए। दरसल निजामोदेन इलाके में तबलीगी जमात का मुख्याला है। यही वज़ा है कि निजामोदेन में जो हुआ उसके बाद देश में हरकंप मजा हुआ है। अब समझे कैसे दिल्ले में हुए धार्मिक कारिक्रम से होते हुए कोरोना ने पूरे देश में सफर किया। मरकज में कारिक्रम में शामिल हुए 194 लोग तिलंगाना के रहने वाले थे। सब को अब क्वरेंटीन किया गया है। तबलीगी जमात के लोगों की तलाशी यूपी में भी की जा रही है। यूपी के डीजीपी ने ऐसे लोगों को क्वरेंटीन गणे का आदेश दिया है। तमिलाडू के भी 1500 लोग दिल्ली के निजामों दीन में थे, इनकी पहचान कर टेस्ट किये जा रही है। जमू कश्मीर के भी सैकडों लोग तबलीगी जमात में शामिल हुए थे, जिनका टेस्ट किया जा रहा है। अंडमान से भी बुरी खबर है, यहां तस ऐसे लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं जिनमें नौ का कनेक्शन दिल्ली के इसी मरकज से है। यह नौ लोग 24 मार्च को दिल्ली से अंडमान पहुँचे थे, जबकि एक मरीज जमात में शामिल एक शक्स की पत्नी है। दिल्ली पुलिस के लोग भी थे, लिडिस पुलिस भी थी, उन लोगों ने अंदर जाके उन लोगों को बाहर निकाला है। मरकज में शामिल 1400 लोगों में 11 के कोरोना पॉजिटिव होने की पुछ्टी हो चुकी है। मैं कहना चाहता हूँ, उन्होंने बहुत ही घोर अपराद की श्रेणी में काम किया है। दिल्ली के अंदर डिजास्टर, पुर्य देश में डिजास्टर एक्ट लागू था। दिल्ली के अंदर कंटीजिज डिजीज एक्ट भी लागू था। और पांच लोगों से ज़्यादा का कंटीजिजन, कोई भी फंक्शन अलाउड नहीं था, उसके बावजूद भी उन्होंने इस तरह का काम किया है। सरकार ने, मैंने खुद लिखके भीजा है, लिजी साब को कि इनके खिलाफ सक से सक कानूनी करवाई की जीजे। तबलीगी जमात के सेंटर के मौलाना के खिलाफ केजरिवाल सरकार ने F.I.R. दर्ज कराने का फैसला किया है। दिल्ली संकित्यागी और ओहित मिश्रा के साथ अर्विन दोजहा आज तक।